वैसे तो हर दिन ही प्रेम का दिन होता है लेकिन वेलेंटाइन डे का कपलो के बीच खास Il needs dz indicates कहता है वो बेशबरी से इस दिन का इंतजार खरते हैं इस द दूरान वो एक दूसरे से खुल कर अपने प्रेम का इजहार भी करते हैं और गिफ्ट भी देते हैं वेलेंटाइन डे के इस औसर पर हम आपको बता रहे हैं कि राशी के अनुसार आप अपने पार्टनर को क्या गिफ्ट दें जिससे कि आपके रिलेशन और भी मजबूत हो सके और आपका प्यार जीवन भर बरकरार रहे तो चलिए जानते हैं कि राशी अनुसार कौन से राशी से क्या गिफ्ट देना चाहिए पहला मेश राशी मेश राशी के लोग थोड़े गुसेल होते हैं आपका पार्टनर मेश राशी का है तो आपको थोड़ा खर्च जरूर करना होगा मेश राशी के लोगों को आमतोर पर कीमती गिफ्ट पसंद आते हैं ऐसे में इन्हें महांगा पर्फ्यूम गिफ्ट किया जा सकता है रेड इस्टाइलिश टी शर्ट या फिर प्रिंटिड भरकीले रंगों कवाला इस्टॉल भी आप गिफ्ट कर सकते हैं मेश राशी को पीले रंग का रोज देना शुब होता है दूसरा ब्रिशब राशी ब्रिशब राशी का स्वामी वीनस या फिर शुक्र है आपका पार्टनर व्रिशब रासी का है तो चमकीले रंग या सफिर सफेद रंग से जोड़ी कोई चीज इन्हें गिफ्ट करना चाहिए वैसे इनके लिए बेश्ट गिफ्ट डायमंड माना जा सकता है लेकिन ब्यूटी फूल रिंग की चेन इनके लिए बेश्ट ऑप्सन होते हैं आप किसी तरह का इलेक्ट्रोनिक आइटम भी गिफ्ट कर सकते हैं इन्हें रोज की जगा वाइट लेली के फूल देना अच्छा शकुन देता है मिथुन डाशी के लोग मूडी होते हैं ये एक जगा पर टिक कर लंबे समय तक नहीं बैठ सकते हैं ऐसे में अगर आपका पार्टनर जैमिनी है यानि कि आपका पार्टनर मिथुन डाशी का है तो आपको बहुत ही पेशन्स रखने की जरूरत होती है मिथुन डाशी को वो लोग पसंद आते हैं जो इनकी बात को मानें और इनकी बहुत केयर करें इनके लिए बेश्ट गिफ्ट होता है कि आप इन्हें किसी रोमैंटिक जगा पर घुमाने ले जाएं इन्हें पिंक रोज से अट्रेक्ट कर सकते हैं चोथा करकराशी करकराशी के लोग अपनी लव लाइफ की हर बात और लमहे को संजो कर रखना चाहते हैं आपके पार्टनर की राशी करक है तो आपको इनके कैमरा, स्टाइलिश फोटो फ्रेम, इंटिरियर डेकोरेशन की कोई चीज देना चाहिए करकराशी के पार्टनर आपकी हर अच्छाई और बुराई को याद रखते हैं इन्हें मौर्निंग गुलोरी के फ्लावर्स देना चाहिए पाचमा, सिंगराशी सिंगराशी के लोग थोड़े एरोगेंट होते हैं इतनी आसानी से ये लोग खुश नहीं होते इन्हें हमेशा रोयल ट्रीटमेंट चाहिए होता है इन्हें किसी महंगे रेश्टूरेंट में डीनर के लिए ले जाना इनके लिए बेस्ट गिफ्ट हो सकता है फ्लावर में अगर रेड रोज या फिर ब्यूटिफुल संफ्लावर भी इनको पसंद आता है इन्हें गिफ्ट देना आपको थोड़ा महंगा भी पर सकता है छठा कन्या राशी कन्या राशी वाले पार्टनर को गिफ्ट देने में परफेक्शन होना चाहिए नहीं तो कन्या राशी का आपका पार्टनर आपसे गुस्सा हो सकता है इन्हें अपने यादों को सम्हालने के लिए दिजिटल डायरी देना अच्छा रहेगा वैसे कन्या राशी के आपके पार्टनर के लिए बेश्ट गिप्ट वही होगा कि आप उन्हें खुद ही शॉपिंग पर ले जाएं वाइट एश्टर के फूल इन्हें पसंद आते हैं सात्मा तुला राशी तुला राशी के पार्टनर हैं तो आप बहुत ही लखी है इन्हें खुश करने के लिए किसी महंगे गिप्ट की जरूरत नहीं होती है ये लोग अपने पार्टनर के साथ हर इस्तिती में खुश रहना चाहते हैं इनके लिए सबसे बेश्ट गिप्ट यही होगा कि आप इन्हें भरपूर टाइम दें जबकि फिर भी फैशनेबल आउटफिट्स आप इन्हें दे सकते हैं इन्हें किसे भी गिफ्ट के साथ नीले रंग का फूल दे सकते हैं इनमें ब्लू वेल्स के फ्लावर बेश्ट होते हैं आठवा ब्रिश्चक राशी ब्रिश्चक राशी के पार्टनर को गिफ्ट करने की तो इन्हें खुश करना आसान नहीं होता है फिर किसी भी तरह कोई भी रेड कलर के महांगे गिफ्ट आप अपने स्कॉर्पियो पार्टनर को यानि के ब्रिष्चक राशी के पार्टनर को दे सकते हैं इन्हें रेड रोज देना ही चाहिए ये रोज देख कर कुछ ज़्यादा ही रोमैंटिक हो जाते हैं नवा धनुराशी धनुराशी के आपके पार्टनर हो तो आपको गिफ्ट देने में बहुत सोचना पर सकता है इन्हें एकदम यूनिक गिफ्ट ही पसंद आते हैं ये लोग एडवेंचर पसंद करते हैं इसलिए आप इन्हें नई रोमैंटिक जगह पर भूमाने भी ले जा सकते हैं इनके साथ अकेले में समय बिताएं इन्हें हलके पीले कलर के कोई से भी खुश्वदार फूल बहुत पसंद आएंगे दसमा मकाराशी बात जब मकाराशी को गिफ्ट देने की हो तो वो मजबूत इरादो वाला साथी चाहते हैं इन्हें किसी भी तरह के महंगे गिफ्ट की जरूरत नहीं होती है क्लासिक जुलरी नीले रंग के कोई कपड़े इन्हें गिफ्ट कर सकते हैं इन्हें गहरे नीले रंगों के साथ वाइट कलर के फूल मिला कर देना शुब रहता है 11. कुम्भराशी कुम्भराशी के लोग रोमैंटिक होते हैं इन्हें आपके रोमैंस यूनिक इस्टाइल ही गिफ्ट के रूप में पसंद आएगा फिर भी अगर कुछ आप देना चाहते हैं तो इलेक्ट्रोनिक गैजेट्स इन्हें दे सकते हैं फूल में इन्हें और्किड देना आपके लिए फायदे का सौधा हो सकता है 12. मीन राशी मीन राशी के पाटनर के साथ बहुत ही संभल कर चलना चाहिए इन्हें कोई महंगी चोकलेट या फिर इनकी राशी के अनुसार जेम्स देना भी शुब रहता है वहीं ये मोनो टोनस रिष्टे भी पसंद नहीं करते हैं इन्हें खुश करना है तो आपको रोमैंस का नया अंदाल ढूरना होगा फूल में इन्हें लिली या फिर वाटर लिली देना शुब रहता है नेक्स्ट नाइन स्पिरिचूल से बिनित राइकी रिपोर्ट